Welcome guys, आपका बहुत बहुत स्वागत है शिक्षा न्यूज़ यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, कल मैंने जो है आपको एक नोटिफिकेशन बताया था जो नैनीताल बैंक लिमिटेड की तरफ से जो है एक नोटिफिकेशन निकला था। तो मैंने उस वीडियो में बताया था कि सारा आपको डिटेल वाइज वीडियो दे दी थी कि कितनी वैकेंसी है, कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं, कब तक आप नहीं भर सकते। तो इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि उसमें जो Syllabus में क्या-क्या पूछा जाएगा, रीजनिंग में कितने मार्क्स से पूछी जाएगी और क्वांट में क्या पूछा जाएगा, कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर सॉरी कंप्यूटर की जो नॉलेज है उसमें कितनी पूछी जाएगी और जनरल अवेयरनेस में क्या-क्या पूछा जाएगा। PO और क्लर्क में मैं जो है दोनों में अलग-अलग बताऊंगा। बच्चा, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि आपको जो है latest notification, results, admit card की जानकारी जो है सबसे पहले देखने को मिलती है। चलिए फ्रेंड्स फिर स्टार्ट कर लेते हैं, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स Nainital bank limited, ये मैंने जो है आपको कल भी नोटिफिकेशन बता दिया था। अगर किसी भी बच्चे ने जो है कल वाला नोटिफिकेशन नहीं देखा, उसमें मैंने आपको डिटेल वाइज पूरा पूरा क्लियर तौर से बता दिया था, फीस कितनी लगेगी, वैकेंसी कितनी है, PO और क्लर्क में क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, सारा डिटेल वाइज वीडियो मैंने बता दी थी और एग्जामिनेशन सेंटर भी बता दी थी। मैं इस वीडियो में भी थोड़ा आपको बता देता हूँ थोड़ा, और किसी बच्चे ने अगर कल नहीं देखा था तो वो आज की भी वीडियो देख ले और कल की भी वीडियो देख ले। सबसे पहले बात करते हैं PO के लिए। PO के लिए जो है 75 वैकेंसी है और 21 एज 32 मैक्सिमम। क्लर्क के लिए 80 एज 21 मैक्स, 21 से 28 तक जो है इसमें एज रखी गई है। और इसमें PO में जो मैंने आपको बताया था कुछ बॉन्ड भी देना पड़ेगा, 2 लाख का PO में 2 साल के लिए और 1.25 का है क्लर्क के लिए 2 साल के लिए। PO में अगर आप क्वालिफिकेशन की बात करें तो सिंपल इन्होंने जो है ग्रेजुएशन मांगा गया है और 50% के साथ ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों है तो चल जाएगा। और साथ में जो है आपको कंप्यूटर की जानकारी होनी चाहिए, कंप्यूटर नॉलेज कंपलसरी है। वहीं क्लर्क की बात करें तो क्लर्क में आपको ग्रेजुएशन प्लस 45% के साथ आप पास होने चाहिए और कंप्यूटर की जानकारी इसमें भी मांगी गई है। वहीं बात करते हैं पे स्केल की, तो PO में जो है तेईस हज़ार से शुरू है, बाकी डीए वीए लगाने के बाद जो है 42,000 के प्लस जो है आपकी सैलरी जा, जाएगी। वहीं क्लर्क की बात करें तो क्लरिकल में जो है आपकी thirty one, thirty one thousand से प्लस जो है आपकी सैलरी जाएगी, जो इन हैंड आपको मिलेगी। और इससे जो टी, टी डी ए होता है, जो, जो भी भत्ते होते हैं वो सारे अलाउंसेस आपको मिलेंगे।
और मैं नीचे लेके चलता हूँ आपको। वैसे मैंने आपको एक कल बता दिया था, फिर भी मैं एक बार और बता देता हूँ। फ़ीस की बात करें तो फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा है, काफ़ी बच्चों को जो है दुख होएगा इसमें कि फ़ीस थोड़ी ज़्यादा रखी गई है नैनीताल बैंक ने कि पीओ के लिए टू थाउजेंड रुपीज़ लिए जा रहे हैं और क्लर्क के लिए फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ लिए जा रहे हैं। इसमें अभी तक ऐसा कुछ नहीं बताया गया कि एससी के लिए कम है या एसटी के लिए, ओबीसी के लिए, कुछ ऐसा नहीं बताया गया। सिर्फ इसमें यही लिख रखी है इनके नोटिफिकेशन में कि पीओ वाले बच्चों से टू थाउजेंड और क्लर्क वाले बच्चों से फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ लिए जा रहा है। यही सारी चीज़ें बता रखा है। और मैं आपको नीचे लेके चलता हूँ, फिर इसके एग्जामिनेशन सेंटर पे लेके चलता हूँ कि इसमें जो एग्ज़ाम सेंटर है वो कहाँ कहाँ होंगे। अभी फिर मैं आपको इसके Syllabus के बारे में बताता हूँ। एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो हल्द्वानी में, हल्द्वानी, देहरादून, रुड़की, बरेली, मेरठ, मुरादाबाद, लखनऊ, जयपुर, दिल्ली और अम्बाला में जो है इसके एग्जामिनेशन सेंटर होंगे। तो आप जितनी जल्दी अपना फॉर्म भरोगे उतनी जल्दी चांसेस है कि आपको आपके घर के पास का यानी नज़दीक का जो है वो सेंटर मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके मेन मेन टॉपिक पे, यानी जो, जो वीडियो बनाने का उद्देश्य था कि पीओ में सर क्या-क्या पूछा जाएगा, कि मैं पीओ की तैयारी करना चाहता हूँ या क्लर्क की तैयारी करना चाहता हूँ, तो उसमें Syllabus क्या आएगा पीओ और क्लर्क में। सबसे पहले मैं बता देता हूँ फ्रेंड्स आपको पीओ और क्लर्क। पीओ में जो देखिए थोड़े मॉडरेट क्वेश्चन आएंगे पीओ में, और क्लर्क में जो आएंगे थोड़े इजी, इजी टू मॉडरेट, और उसमें थोड़े मतलब पीओ की पोस्ट है तो थोड़ा अच्छ, थोड़े अच्छे लेवल के जो है आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, और है ना, अच्छे लेवल के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे पीओ में, और क्लर्क में थोड़े इजी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। वहीं बात करते हैं तो पीओ में क्या-क्या पूछा जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं रीजनिंग के लिए। मैं बहुत आराम से बताऊंगा आपको ताकि सब बच्चों को समझ में आ जाए। बच्चा अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि आपको जो है नोटिफिकेशन जब ही मिल पाएगा। सबसे पहले बात करते हैं पीओ में रीजनिंग की। रीजनिंग में जो है आपको 60 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और 60 मार्क्स के होंगे आपके। इसमें जो आपको टाइम, टाइम दिया जाएगा 45 मिनट्स का आपको टाइम दिया जाएगा। उसके बाद करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, 35 मिनट्स का आपको टाइम दिया जाएगा। इसके बाद करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन की, क्वांट की। क्वांट मैथमेटिक्स को कहते हैं। क्वांट की बात करें तो 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 40 मिनट्स का आपको टाइम दिया जाएगा। लास्ट में बात करते हैं जनरल अवेयरनेस, और बैंकिंग से रिलेटेड होता है जनरल अवेयरनेस, और इसमें आपको 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 25 मिनट्स। टोटल टाइम की बात करें, टोटल क्वेश्चन की बात करें तो 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के होंगे आपको। 145 मिनट्स का आपको जो है टाइम दिया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग जो है one by four negative marking है। अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका जो है एक सही वाला क्वेश्चन जो है वो काट लिया जाएगा। इसमें अभी तक यही देखा गया है कि आपका प्री और प्री नहीं है, इसमें डायरेक्ट जो है एक ही पेपर होगा और जो आपका पेपर होगा वो मतलब एक ही पेपर होगा, प्री नहीं है शायद इसमें, अभी तक यही बताया गया है, क्योंकि प्री होता तो इसमें बता दिया जाता, लेकिन अभी जो है अभी आपका एक ही पेपर होएगा। अब बात करते हैं क्लर्क के। क्लर्क में क्या पूछा जाएगा, क्या नहीं पूछा जाएगा। क्लर्क में आपका जो है रीजनिंग हो जाएगी 40 क्वेश्चन की 40 मार्क्स, 35 मिनट्स का जो है आपको टाइम दिया जाएगा। इंग्लिश इंग्लिश लैंग्वेज में जो है आपको 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स 35 मिनट्स का टाइम। जनरल अवेयरनेस में आपको 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, और ये जनरल अवेयरनेस जो है वो ईजी रहेगी, इतनी मॉडरेट नहीं रहेगी। 20 मिनट्स का आपको टाइम दिया जाएगा। फिर यहाँ पे जो है एक सब्जेक्ट और जुड़ जाता है कि कंप्यूटर नॉलेज। कंप्यूटर नॉलेज के आपके 40 क्वेश्चन होंगे, 40 मार्क्स, 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, और आपको जो टाइम दिया जाएगा 20 मिनट्स का जो है आपको टाइम दिया जाएगा। लास्ट में बात करते हैं क्वांट्स की। क्वांट में आपका जो है 40 क्वेश्चन होंगे आपके 40 marks, 40 question 40 marks, 35 minutes का आपको टाइम दिया जाएगा। इसमें भी सेम, इसमें भी सेम जो है two hundred marks and two hundred minute वो मार्क्स मिनट्स का वो मतलब क्वेश्चन, सॉरी क्वेश्चन जो है आपको दिए जाएंगे। टाइम जो मिलेगा 145 मिनट्स ही टाइम मिलेगा, दोनों में जो है बराबर टाइम मिलेगा। नेगेटिव मार्किंग जो है one by four negative marking है, दोनों में ही नेगेटिव मार्किंग है, यानी 0.24 मार्क्स जो है आपका काट लिया जाएगा। तो आप जो रिस्क लोगे आपको श्योर होना चाहिए कि ये मेरा जो है क्वेश्चन ये सही हो जाएगा। तो आप जो है जब भी इसको क्वेश्चन को करना, जब भी करना इस क्वेश्चन को आप, तो ये दोनों का जो है Syllabus है। और मैं एक वीडियो और लाके दूंगा कल आपको कि उसमें जो है आपको आपके सब्जेक्ट कौन से पूछे जाएंगे, सब्जेक्ट कौन से नहीं पूछे जाएंगे। ये मैंने आपको नैनीताल बैंक लिमिटेड का जो है Syllabus बता दिया कि आप रीजनिंग के कितने क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश में, क्वांट में, कंप्यूटर में कितने कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कितने क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। फॉर्म जो है इसका फॉर्म का कल से स्टार्ट हो गया था 29 से 15 तारीख तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। 15 दिन का आपको जो है समय दिया गया है और बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। नैनीताल बैंक में जो है बहुत ही कम वैकेंसी आती है। आप जो है फॉर्म दोनों का भरना, दोनों का ही फॉर्म भरना। और मैं इसमें अगर आप कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ जो है पीओ की कम ही जाएगी, क्लर्क की ज़्यादा जाएगी। पीओ की कट ऑफ जो है वो कम ही जाएगी, अभी मैं बता नहीं सकता कितनी जाएगी, लेकिन क्लर्क की कम ही जाएगी, क्लर्क की, क्योंकि क्लर्क में जो है इजी क्वेश्चन आएंगे और पीओ में जो है थोड़े मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन आएंगे।
ठीक है फ्रेंड्स, तो ये मैंने आपको Syllabus बता दिया पीओ और क्लर्क का, क्या क्या पूछा जाएगा क्या नहीं पूछा जाएगा। अभी एक वीडियो और मैं ला के दूंगा शाम को आपको कि सब्जेक्ट से रिलेटेड, कि सब्जेक्ट, उस सब्जेक्ट में आपके जैसे रीजनिंग, इंग्लिश, क्वांट और जनरल अवेयरनेस में क्या क्या टॉपिक आपको पढ़ने ज़रूरी है, क्या टॉपिक नहीं पढ़ने ज़रूरी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही ये रखते हैं। और बच्चे हमें इससे नहीं जुड़ पाए हैं तो चैनल को देखिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। मैं इसलिए कह रहा हूँ आपको बार बार, क्योंकि इससे क्या होगा, आपको जो है कोई भी government job notification, results, admit card की जानकारी जो है मिस नहीं होने की। यहाँ पर जो है हम टेंथ से लेकर जो है दसवीं से लेकर ग्रेजुएशन तक के जो है सारे कंपटीशन एग्ज़ाम, कोई भी नोटिफिकेशन आता है वो सारे कवर करते हैं, एडमिट कार्ड सारे कवर करते हैं, रिजल्ट्स की जानकारी आपको सबसे पहले देते हैं। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं और वीडियो के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स।